Hey guys good evening welcome back to my channel welcome to another new blog मैं हूं मौसमी और आप लोग देख रहे हो माई लाइफ माई जर्नी तो आज है दिन बुधवार और अभी शाम का टाइम है, अभी से मैं अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ और आज है चैत्र संक्रांति, यानी कि आज बंगाली बंगाली ईयर का जो है लास्ट डेट है और कल से न्यू ईयर स्टार्ट होगा तो कौन सा साल है मुझे याद नहीं है, नहीं तो मैं बता दी। तो खैर छोड़िए तो आप सभी को एडवांस शुभ noboborsho एंड हैप्पी न्यू ईयर यू। तो अभी मेरा शाम का जितने सारे काम था वो सब कंप्लीट हो गया है और मेरा दिया अगरबत्ती भी करना हो गया था। तो अभी मैं जाऊंगी किचन में थोड़ी देर में। तो उसके पहले जो है बेटू को थोड़ी देर बिठाना है, तो वो बेटू का होमवर्क करना है, उसके बाद ही मैं किचन में जाऊंगी। और आज मैं आप लोगों के साथ eggbiryani का रेसिपी शेयर करूंगी। बेटू बहुत दिन से बोल रहा था कि मम्मी मुझे बिरयानी खाना है, बिरयानी खाना है। तो आज मैं सोच रही थी आज ईयर का जो है एंड भी है तो कुछ स्पेशल बनाया जाए। तो चलिए बिरयानी के लिए जो जो चाहिए पहले मैं रेडी कर लेती हूँ, उसके बाद आप लोगों के साथ शेयर करूँगी मैं कैसे eggbiryani बनाती हूँ।
तुम्हारे मोती के लड्डू।
हम्म, और बेटू अभी खा रही है मोती का लड्डू। Thank you.
Tasty Thank you.
हम्म, तो चलिए रेडी कर लेते हैं, फिर दिखाती हूँ।
हम्म।
तो यहाँ पर देखिए बिरयानी बनाने के लिए मैंने छोटे छोटे पीसेस में एक बड़े साइज़ का ऑनियन काट कर लिया था, आलू काट कर लिया है, एक मैंने बॉईल करके रखा है और यहाँ पर फूड कलर में दूध के साथ मिक्स करके रखा था और टू टीस्पून के करीब लिया है आदा लहसुन का पेस्ट और यहाँ पर है सनराइज़ का बिरयानी मसाला और राइस को मैंने पहले भिगो के रखी थी। तो चलिए कैसे मैं बनाती हूँ अभी स्टार्ट करती हूँ। तो यहाँ पर देखिए राइस मैं सबसे पहले बॉईल कर लूँगी। पानी हमारा गर्म हो गया था, उसके बाद मैं गर्म पानी में डाल दिया था थोड़ा सा खड़ा गरम मसाला और उसके बाद जो है राइस डाला था और अभी मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट डाल दूँगी और उसके साथ थोड़ा सा ऑयल डालूँगी, नहीं तो राइस जो है खिला खिला सा नहीं बनेगा। और ये राइस को सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट तक बॉयल बॉइल्ड करना है। तो यहाँ पर देखिए sixty five, sixty two seventy percent तक बॉइल्ड हो गया था। अभी मैं इसका पानी जो है छान लूँगी बहुत अच्छे से और ये पानी मैं रखूँगी, बाद में यूज़ करूँगी। तो चलिए अभी मसाला मैं रेडी कर लेती हूँ। तो यहाँ पर देखिए फोर टीस्पून के करीब मैंने काट लिया था और उसके साथ मैंने मिक्स कर दिया है वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून कश्मीरी मिर्च, वन टीस्पून जीरा पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर और उसके साथ मैं मिक्स करूँगी टू टीस्पून बिरयानी पाउडर। तो ये मसाला जो है इसके सा, एक साथ ही मैं मिक्स कर लूँगी और मुझे कुछ नहीं चाहिए। तो यहाँ पर देखिए मैं सनराइज़ का बिरयानी मसाला यूज़ कर रही थी और अभी मैं ये अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें डाल दूँगी। ये टू टीस्पून के करीब लिया था मैंने और अभी मैं दे दूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट और इसमें थोड़ा सा चीनी भी ऐड करना है, बट मैंने बाद में चीनी ऐड किया था। आप लोग चाहो तो अभी चीनी डाल सकते हो, नहीं तो बाद में भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए ये मसाला को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक साइड में रख देंगे। तो तो अभी हम ऑनियन बेरेस्ता बनाएँगे। इसके लिए यहाँ पर देखिए कढ़ाई पे टू टीस्पून के करीब ऑयल ले लिया था और ऑनियन को मैंने ऐसे स्लाइस पे कट कर लिया था और अभी मैं ऑनियन बेरेस्ता बनाऊँगी। और और एक चीज़ ध्यान में रखना ज़रूरी है, गैस का फ्लेम जो है एकदम मीडियम टू लो में रखना है। तो देखिए चिकन बेरेस्ता हमारा रेडी है और ऑनियन का कलर ऐसा होगा। तो इस ऑयल पे हम डाल देंगे एक, तो एक को हम फ्राई कर लेंगे। और मैं अभी हल्दी या नमक कुछ भी नहीं डालूँगी। और ये अंडा जब मैंने बॉईल किया था तो उसके बाद थोड़ा सा नाइफ से कट कर लिया था। और अभी देखिए आलू भी मैंने फ्राई कर लिया है और अभी इस ऑयल पे हम दे रहे हैं घी हाफ़ टी स्पून के करीब। और ये जो ऑनियन हम काट करके रखा थे, एक बिग साइज़ का ऑनियन तो छोटे छोटे पीसेस में कटा था, अभी मैंने फ्राई कर लिया है। और ये जो ब्राउन कलर हो जाएगा तो यहाँ पर जो मसाला मैं पहले से रेडी करके रखी थी तो मैं डाल दूँगी। तो यहाँ पर देखिए मसाला को बहुत अच्छे से भून लेना है। और ये egg biryani जो है ना बहुत ही इजी एंड सिंपल है। और अभी मैं चीनी ऐड कर रही हूँ, थोड़ा थोड़ा सा ही चीनी दे दूँगी हाफ़ टी स्पून के करीब। और यहाँ पर देखिए अंडा और आलू मैंने दे दिया है और थोड़ा सा चिकन प्याज बेरेस्ता। और अभी मसाला को हम अच्छे से भून लेंगे। और ये जो राइस का पानी मैंने रखा था तो अभी मैं डाल रही हूँ। इससे क्या होगा, इससे नीचे जो है हमारा राइस वगैरह कुछ लगेगा नहीं, बहुत अच्छे से खिला खिला सा रेडी होगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने अंडा को भून लिया था बहुत अच्छे से और अंडा को मैंने उठा लिया है। और उसके बाद जो है आलू को हम छोड़ देंगे टेन मिनट्स तक धीमे आंच में पकाएँगे, नहीं तो आलू जो है हमारा बॉइल्ड नहीं होगा। तो बीस फिफ्टीन मिनट के बाद आलू भी बॉइल्ड हो गया था और बाकी नीचे जो ग्रेवी था इसके ऊपर हम लेयरिंग करेंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैंने एक राइस का लेयर दे दिया है और राइस कितना अच्छा खिला खिला बने हैं, आप लोग देखिए बहुत ही अच्छा बने हैं। और एक लेयर देने के बाद जो है यहाँ पर मैं जो दूध के साथ फूड कलर मिक्स करके रखी थी वही मैंने डाल दिया है। और अभी ऊपर से हम अंडा और एक इस तरह से सजा लेंगे और उसके बाद जो है ऑनियन बेरेस्ता को दे देना है ऊपर से। और ये egg biryani बहुत ही खाने में यम्मी लगता है, तो आप लोग ज़रूर घर पे बनाइएगा। और यहाँ पर देखिए इसके ऊपर मैंने और एक लेयर दे दिया है राइस का और उसके बाद जो है मैं थोड़ा सा ऐड करूँगी केवड़ा एसेंस। उसके बाद 15 मिनट तक कवर करके रखना है एकदम लो आंच में।
तो गैस अभी जो है 15 मिनट हो गया है तो मैं लीड उठा लिया है और देखती हूँ। तो चलिए आप लोगों को भी दिखाती हूँ। तो ये देखिए, वाह, मैंने गैस ऑफ़ कर दिया है और अभी जो है हल्के हाथों से इस तरह से इस मसाला को ऐसे कर लेना है, नहीं तो क्या होगा, राइस जो है टूट जाएगा और खाने में अच्छा नहीं लगेगा।
तो ये देखिए बिरयानी हमारा रेडी और बेटू भी खाने के लिए रेडी।
আমার বিরিয়ানি খেয়ে নিয়েছে মেন মাসে সোয়া
बेबी बिरयानी कैसा बना है बताओ।
আমি বিরিয়ানি তোমার বানিয়ে দিই
হ্যাঁ কীরকম হয়েছে বলো?
পাস্তা।
ভালো?
হ্যালো।
तुम बताओ।
जड़ दिए उनसठ। बीस ओवर की आखिरी गेंद पर आउट हुए।
বলো।
राशिद चार ओवर अठारह रन, दो विकेट।
ভালো হয়েছে?
बैंक है ये चार ओवर में।
हे गाइस तो अभी जो है रात का इलेवन हो रहा था टाइम और हम लोगों का खाना हो गया है और आज का डिनर जो है सच में बहुत ही यम्मी था, बहुत ही स्पेशल था। तो आप लोग ज़रूर घर पे बनाइएगा और अभी मैं गैस को क्लीन कर रही हूँ। आप लोगों को पता ही है मैं डेली रात को किचन क्लीन करके फिर सोने जाती हूँ। और यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैंने भीम लिक्विड से गैस को बहुत अच्छे से क्लीन कर लिया था। उसके बाद जो है वेट क्लॉथ से मैं क्लीन कर लूँगी और ये ऑयल को ऑयल को भी मैंने क्लीन कर लिया था। और ऑयल पे जो है ऑयल का छींटा वगैरह लगता है तो मैं डेली बहुत अच्छे से क्लीन करती हूँ। और यहाँ पर देखिए गैस ओवन को मैं धो रही हूँ और उसके बाद जो है बर्तन वगैरह मुझे धोना है और सिंक भी क्लीन करना है तो डेली मैं ऐसे ही करती हूँ। किचन को बहुत अच्छे से क्लीन करती हूँ और नीचे फ्लोर जो है वो भी मैं पोछा पोछा लगाऊँगी। तो चलिए अभी फटाफट किचन को क्लीन कर लेते हैं, फिर मिलते हैं।
तो ये देखिए किचन हमारा बिल्कुल क्लीन हो गया है और मैंने सिंक को भी अच्छे से क्लीन कर लिया है यहाँ पर। तो बेटू भी ड्रेस चेंज कर लिया है, बेटू एकदम सोने के लिए रेडी और पतिदेवा भी सो गया है।
হুম।
तो अभी हम लोग जा रहे हैं सोने। आज का जो ब्लॉग है यही पर ही एंड करते हैं। आई होप कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा और अच्छे लगे तो लाइक कमेंट शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। गुड नाइट। गुड नाइट बोल दो baby.
Good night.
Good night. Bye bye.
Bye bye.